साहिब गंच के राज महल थाना शेत्र के पुर्वी नरायनपूर के मुर्गी टोला के तक्रीबन साड़े 600 हिंदू परिवार अपने ही घर से बेघर होने को बेवश हैं। में बिहार के ततकालिन मुख्यमंत्री कर पूरी ठाकूर के कारेकाल में पुर्वी नरायन के लगभग 25 विगा जमीन अधिकरित कर सरकार की ओर से इनको कागजात दिये गए थे। उसी में मेजर्मेंट और इडिटिफिकेशन का एक इशू चला आ रहा है। कपी समय से ये असी के दसक से ही चला आ रहा है। उसी केस में जो हाई कोट का आदेश आया था उसका हम अनवालंग कर रहे हैं। परन्तु जो भी लोग अभी उस चेतर में रह रहे हैं उस मोजा में रह रहे हैं उन प्रोट्स पे रह रहे हैं। उनको किसी को भी डिस्प्लेश या कहीं और विश्टापिद नहीं किया जाएगा। जहां रहा रह रहा है वह वह रहे गा। केवल मेजर्मेंट का इशू है। जहां-जहां जिस मेजर्मेंट के आव सकता होगी वह ब्रोट को मेजर करेंगे। हम लोग जब से मने पूर्व पाकिस्तान से जब से आये हुए हैं भीहार सरकार रहते हुए हम लोग को एक्वाइट करके और सिटिजन सिफ जो नागरिकता पमान पत्र हर फैमली को दे के यहां कर बैठाया गया है इसी टाइम से उसके बाद से जब भी दुसरा समधाय से हम लोग के साथ अत्याचार होते रहता है बीच बीच में बहुत अत्याचार होता है हम लोग के फसल आदी जो भी है उसमें लिए यहां पर अड़ब बन चुका है हमें लगता है कि हमारे प्रती जो है यह भूमाफिया जो है यह मैक्सिमाम जो है बंगलादेशी घुषपैट है और यह बंगलादेशी घुषपैट जो है चाह रहा है कि किसी तरीके से इस जमीन को हम लोग कपजाएंगे और यहां जो है इस जमीन को कबजा करके वो बंगलादेशी घुषपैटी को देंगे कि यह जो जो लोग डिमांड कर रहे हैं जमीन का इन लोग कोई बास्ता नहीं है इस जमीन से तो मुझे और यह लोग जो है हर शमाई अत्याचार भी करते हैं हमारे उपर हमारे यहां का जमीन का फसल लूट के ले जाता है रात को हमारे यहां जमीन को जो है जमीन का फसल को जला देते हैं